चलिए साहब, गुड इवनिंग। रात के नौ बज चुके हैं और हम आपके लिए मैथमेटिक्स का वीडियो लेकर के आ गए हैं। जितने भी student UP polytechnic first semester के स्टूडेंट हैं, उनके लिए आज हम भी इस वीडियो में बात करने वाले हैं Applied Mathematics के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के अबाउट। आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जो चैप्टर हम आपको पढ़ा रहे हैं, इस चैप्टर से आपके कितने क्वेश्चंस के बनते हैं, कितने नंबर्स के क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए जुड़ जाइए सभी लोग, एक बार कनेक्ट हो जाते हैं और फटाफट रात के नौ बज रहे हैं, इसलिए गुड इवनिंग का कमेंट कर दीजिए। और आज हम आपको एक बात ये बता दें कि वीडियो पूरा स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक देखिए, क्योंकि लास्ट में हम आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताने वाले हैं, ऐसी बात जिसका कि आप लोगों को इंतजार रहता है। ठीक है, तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या होता है साहब। पहला क्वेश्चन पॉलिटेक्निक बीटीयूपी 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन स्टार्ट करें उसके पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि आप अपना favourite YouTube channel Pandey ji technical देख रहे हैं दोस्तों, और मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त सौरभ ओझा। हमारे चैनल Pandey ji Technical पर आपको पॉलिटेक्निक से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन बहुत ही शानदार, बिल्कुल सटीक तरीके से मिलती है। हर सब्जेक्ट की क्लासें आपको बहुत ही धमाकेदार तरीके से मिलती हैं। हमारे यहाँ डेली के रात नौ बजे सेमेस्टर एग्जाम के और डेली के शाम सात बजे आपके एंट्रेंस एग्जाम की क्लासेस लगती हैं। तो दोनों क्लासें अगर आप, अ, सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तो सेमेस्टर वाली क्लास ज्वाइन करिए, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम के स्टूडेंट हैं तो एंट्रेंस एग्जाम वाली क्लास ज़रूर ज्वाइन करिए। तो आइए बात करते हैं हम अपने इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। देखिए भाई, ये क्वेश्चन आपका 2010 में आया हुआ है और ये क्वेश्चन आपका तीन नंबर में आता है। अगर आपको ऐसा क्वेश्चन दिख जाता है तो आपको ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल छोड़ना नहीं है, कर देना है। क्यों कर देना है? क्यों? क्योंकि आप favourite YouTube channel Pandey ji technical से जुड़े हैं और आप पढ़ किससे रहे हैं? आप पढ़ हमसे रहे हैं, मतलब सौरभ ओझा से पढ़ रहे हैं। तब अगर आप बच्चों में मिस्टेक कर दें तो ये बड़ी गलत बात है। तो देखते हैं क्या है क्वेश्चन। कह रहा है बल F I plus J plus के द्वारा किया गया कार्य ज्ञात कीजिए जो एक कण पर कार्यरत है। यदि इसका विस्थापन ए का मान दिया गया है three comma three comma three से B four comma four comma four तक जाता है। मतलब आपको फोर्स दे दिया गया है और विस्थापन की दोनों स्थितियां दे दी गई हैं, दोनों बिंदु दे दिए गए हैं और कह रहा है इसके द्वारा किया गया वर्क बताइए। तो सबसे पहले हम एक एनालिसिस करते हैं, आपके टेस्ट लेते हैं। चलिए फटाफट स्टूडेंटों कमेंट करिए कि बल बराबर होता क्या है। जितने भी स्टूडेंट इसको क्लासीफाई कर देंगे, जितने भी स्टूडेंट इसका आंसर दे देंगे कि कार्य बराबर क्या होता है, उतने स्टूडेंट समझ लीजिए आप बिल्कुल आपका बेसिक कंप्लीट है। तो आप कमेंट्स करिए अब आप शायद कमेंट कर चुके होंगे, अगर आप नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, हम आपको बताते हैं जो किया गया कार्य W होता है वो F इंटू डी के बराबर होता है। जहां पर F आपका क्या होता है, फोर्स होता है, D आपका क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है। मतलब F क्या होता है, आपका बल होता है और D आपका विस्थापन होता है। मतलब किया गया कार्य W बराबर बल गुणे विस्थापन होता है। ये बात आप समझिए। इसके बाद भैया क्वेश्चन में कह क्या रहा है, आपको F का मान दे दिया गया है, मतलब बल का मान आपको दे दिया गया है, विस्थापन के दो बिंदु दे दिए गए हैं। अब आपको उसका पहले एक्चुअल विस्थापन ज्ञात करना है। तो एक्चुअल विस्थापन आप कैसे ज्ञात करेंगे, किन्हीं दो बिंदुओं के बीच मान लीजिए आपको यहाँ से यहाँ तक का विस्थापन ज्ञात करना है ए बी के बीच का, तो हम इसे ए बी लिखते हैं, इसके ऊपर ये सदिश वेक्टर लगाते हैं, लेकिन इसका जो मान होता है O B minus O A के बराबर होता है। मतलब किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की जो स्थिति होगी, दूरी होगी, वो आप इस प्रकार से निकालेंगे। सबसे पहले ओ बी वाले की स्थिति आप रखेंगे, फिर ओ ए वाले की स्थिति आप रखेंगे। तो इसमें आप देखिए, इसमें आपको ए का मान दिया गया है, बी का मान दिया गया है, आपको ए बी का मान ज्ञात करना है तो सबसे पहले बी की स्थिति सदिश माइनस ए की स्थिति सदिश। और अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान दें तो ये आपका बी का स्थिति सदिश हर एक जगह चार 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 है और ए का स्थिति सदिश आपका थ्री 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 है। चार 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 का मतलब क्या है, four I plus four J plus four K, और यहाँ पर थ्री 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 का मतलब three I plus three J plus three K है। अब आपको दोनों स्थितियां मिल गई हैं। अब आप डिस्प्लेसमेंट डी का मान निकाल सकते हैं। इसके प्लेस पर हम रख देंगे four I plus four J plus four K और इसके प्लेस पर three I plus three J plus three K. जब इसको हम हल कर लेंगे आपका आ जाएगा I plus J plus K. अब आपको दूरी मिल गई I plus J plus K और आपको फोर्स भी आपका है I plus J plus K. अब आपको ज्ञात वर्क करना है। वर्क बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, मतलब कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन। बल का मान आपका I plus J plus K है और विस्थापन भी आपका I plus J plus K है। जब दोनों को हम एक दूसरे में गुणा करेंगे तो हमने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि आई वाले के साथ केवल आई वाले का गुणा, जे वाले के साथ केवल जे वाले का गुणा और के वाले के साथ केवल के वाले का गुणा हो जाएगा। आई के पहले वन है और यहाँ भी वन है तो one plus one plus one मतलब थ्री यूनिट इसका आ जाएगा करेक्ट आंसर। अगर आप ऐसा कर देते हैं तो आपका तीन नंबर बिल्कुल आसानी के साथ क्लियर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसमें दो लॉजिक लग रहा है। पहला लॉजिक यहाँ पर वर्क का लग रहा है। एग्जामिनर आपको चेक करना चाहता है कि आपने क्या फिजिक्स या आपका बेसिक कितना कंप्लीट है। तो अगर आपको वर्क का सूत्र नहीं पता है तब भी आप इस सवाल को नहीं कर सकते हैं। दूसरा लॉजिक इसका यह है कि इसमें आपको दो बिंदु दिए गए हैं और दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करनी है, तो इसका भी आपका एग्जामिनर आपके माइंड की कैपेबिलिटी को चेक करना चाहता है, तो इसलिए ऐसे क्वेश्चंस दिए जाते हैं। फिर अगला क्वेश्चन आपका क्या होता है, देखें अगला क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं। कह रहा है ए बी आपको दे दिया गया है, वेक्टर ए बी बराबर two i plus three j minus three k, और ए का निर्देशांक आपको दे दिया गया है one two minus i minus one. तब आपको बी का निर्देशांक ज्ञात करना है। अगर भैया आपको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आप समझिए आपने इसके पहले जो हमने क्वेश्चन बताया था उसको आपने ध्यान से नहीं देखा है। अगर आपको ये क्वेश्चन आ रहा है तो फटाफट कमेंट कर दीजिए वाई। चलिए देखते हैं कितने स्टूडेंट फटाफट वाई कमेंट करते हैं, कितने स्टूडेंटों को समझ में आ रहा है ये क्वेश्चन लगा सकते हैं और ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जो नहीं लगा सकते। अगर भैया आपसे ये क्वेश्चन नहीं लग रहा है तो पक्का पक्का आप वीडियो को पहले फिर से पीछे ले जाइए, जो हमने आपको फोर्स और डिस्प्लेसमेंट वाला क्वेश्चन अभी जस्ट बताया है, आप उसको फिर से देखिए, रोक रोक के अच्छे से लिख लिख के देखिए। देखिए अब आपको इस क्वेश्चन में करना क्या है, आपको ए बी की वैल्यू दी गई है वेक्टर के ऊपर, ए का निर्देशांक दिया गया है, बी का निर्देशांक ज्ञात करना है, हमने अभी बताया था। अगर आपको ए बी दिया गया है तो इसका मतलब ओ बी का स्थित सदिश माइनस ओ ए का स्थित सदिश बराबर ए बी का सदिश। आपको ए की वैल्यू दी गई है वन टू माइनस वन, मतलब इसका मतलब क्या हो गया one i plus two j minus one k, यही हुआ आपका, ये हो गया आपका ओ ए का मान। अब आपको ओ ए के प्लेस पर ये रख देना है ऊपर वाला, और ए बी के प्लेस पर आपको जो दिया गया है उसको रख देना है, आपका ओ बी का मान निकल आएगा। कैसे करेंगे आप देखिए, ओ ए का मान आपका हो जाएगा one i plus two j minus one k, A B बराबर आपका होगा O B minus O A. आपको ओ बी की वैल्यू ज्ञात करनी है, आपको ए बी और ओ ए का मान पता है। हम करेंगे क्या भाई इस क्वेश्चन में, ओ ए को इधर लेके चले जाएंगे, आपका ओ बी बराबर आ जाएगा A B plus O A. आपको ए बी का मान पता है, अब हमने ओ ए का मान निकाल लिया है, दोनों को हम जोड़ देंगे, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, आपको ओ बी का मान पता चल जाएगा। देख लीजिए कैसे लगा है, बिल्कुल जैसे हम बोल रहे हैं उसी प्रकार से ये लगाया गया है। अब यहाँ से आपको ओ बी का मान तो मिल गया three i plus three j minus four k. अब क्वेश्चन में तो सदिश पूछ नहीं रहा है, क्वेश्चन में पूछ रहा है बी के निर्देशांक। तो जैसे हमने इसको अभी कन्वर्ट किया था इस प्रकार, तो उसी प्रकार आपको अब यह दे दिया जाए और आप इसको आसानी के साथ ज्ञात कर सकते हैं। बिल्कुल वही स्थिति है, आपको ओ बी का मान दे दिया गया है सदिश में, अब आपको बी का निर्देशांक ज्ञात करना है। तो देखिए आई के साथ तीन है तो पहले ब्रैकेट बनाइए, तीन लिख दीजिए, फिर जे के साथ तीन है तो फिर तीन कर दीजिए, के के साथ माइनस फोर है तो माइनस फोर कर दीजिए। यही हो गया आपका आंसर और आपके दो नंबर हो गए क्लियर। तो इस तरह से सारे प्रश्नों को आप बहुत ही आसानी के साथ सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, हमने कहा था कि हम आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताएंगे वीडियो के लास्ट में, लेकिन उसके पहले ही हम आपको बता देना चाहते हैं ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जो लाइव क्लास लेना चाहते हैं और हमसे लाइव रात के नौ बजे जुड़ना चाहते हैं फटाफट लाइव कमेंट करिए। देखते हैं कितने स्टूडेंट लाइव कमेंट करते हैं। जितना ज़्यादा लाइव कमेंट उतनी ही जल्दी हम आपके लिए लाइव क्लास लेकर के बहुत ही धमाकेदार तरीके से फ़र्स्ट सेमेस्टर के फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और सीएस की क्लासें लेकर के हाजिर हो जाएँगे। ठीक है, अब देखें भैया इसमें कह क्या रहा है। अब आपका अगला क्वेश्चन क्या है, वेक्टर ए का मान आपको दिया गया है और वेक्टर बी का मान दिया गया है। कह रहा है दोनों के बीच का आपको एंगल थीटा का मान ज्ञात करना है। आपको वेक्टर ए का मान दे दिया गया two i plus two j minus k और वेक्टर बी का मान आपको दे दिया गया है six i minus three j plus two k और कह रहा है कि दोनों के बीच का एंगल ज्ञात करिए। तो सबसे पहले हमने बेसिक में क्या पढ़ा है, वेक्टर ए इंटू या डॉट वेक्टर बी बराबर आपका होता है मॉड के अंदर ए फिर मॉड के अंदर बी कॉस थीटा। अब यहाँ से आपको इसका मान दिया गया है, इसका मान दिया गया है, यह भी दिया गया है, यह भी दिया गया है, आपको कॉस थीटा ज्ञात करना है। अब ये कुछ बच्चों के मन में ये हो रहा होगा कि हमको ये कहाँ दिया गया है, ठीक है, ये पॉइंट। तब अगर आपको यह दे दिया जाता है, वेक्टर ए का मान दे दिया जाए, तो आप इसका मॉड ए निकाल सकते हैं। ठीक है, कैसे निकालेंगे ये हम आपको आगे बता रहे हैं। तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा आपका, vector A dot vector B बटे मॉड के अंदर वेक्टर ए मॉड के अंदर वेक्टर बी। अब आप ए के प्लेस पर ए का मान रखेंगे, वेक्टर बी के प्लेस पर वेक्टर बी का यह मान रखेंगे ऊपर वाला, लेकिन नीचे आपका मॉड के अंदर वेक्टर ए फंस रहा है और मॉड के अंदर वेक्टर बी बच रहा है। तो भाई मॉड के अंदर वेक्टर ए है तो इसका आप मान कैसे निकालेंगे, यह भी हमने आपको बताया है पहले के वीडियोस में, लेकिन आज एक बार फिर से क्लियर कर रहे हैं। देखिए सबसे पहले हम करते क्या है, रूट लगाते हैं मॉड निकालने के लिए, और यहाँ पर क्या है, सबसे पहले टू है तो इसीलिए टू का स्क्वायर कर देंगे, फिर प्लस कर देंगे, फिर जे के साथ टू है तो फिर टू का स्क्वायर, फिर के के साथ माइनस वन है तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस करके माइनस वन का स्क्वायर। अब आपका यह हो जाएगा रूट के अंदर दो का स्क्वायर चार प्लस इस दो का स्क्वायर फिर चार और फिर इस माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा चार चार आठ एक नौ, मतलब आपका आ गया रूट के अंदर नौ और रूट के अंदर नौ की वैल्यू आपकी हो जाती है थ्री। ये तो हो गया आपका मॉड ए का मान। ठीक, इसी प्रकार से बिल्कुल कुछ नहीं करना, आपको मॉड बी का भी मान ज्ञात कर लेना है। वेक्टर बी का मान आपको दिया गया है तो वेक्टर बी से आप जब मॉड बी का मान निकालेंगे तो ये आ जाएगा आपका सात। बिल्कुल निकाल लीजिए, अगर नहीं समझ में आता, कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट लिख दीजिए या फिर हमें मेल कर दीजिए। हमारी मेल आईडी है सौरभ ओझा जीरो सैंतीस बाईस at the rate Gmail dot com. ठीक है, तब आपको बस इसी सूत्र पर रख देना है आपको। वेक्टर ए के प्लेस पर वेक्टर ए की वैल्यू, वेक्टर बी के प्लेस पर वेक्टर बी की वैल्यू। मॉड ए का मान हमने थ्री निकाल लिया है, मॉड बी का मान हमने सेवन निकाल लिया है, हम रख देंगे और ऊपर वाले का जब गुणा करेंगे तो एक चीज फिर से ध्यान दें, हमने आपको गुणा करना भी बताया है कि आई वाले का गुणा आई के साथ, जे वाले का गुणा जे के साथ और के वाले का गुणा के के साथ। तो ऊपर जब टू आई के साथ आप सिक्स आई का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा बारह, ठीक है। और फिर आप जब टू के साथ माइनस थ्री का गुणा करेंगे तो हो जाएगा माइनस तीन दूनी छः। फिर माइनस के के साथ प्लस टू के का गुणा करेंगे तो यह भी हो जाएगा आपका माइनस टू बटे मॉड ए का मान थ्री इंटू मॉड बी का मान सेवन, यही आपका आएगा, बिल्कुल आएगा। अब ऊपर वाले को आपको ऐड कर लेना है, छः दो आठ हो गया, बारह में से सबसे पहले आठ घटा दीजिए, चार हो जाएगा, बटे नीचे सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा। यह तो मान आ गया कॉस थीटा का। अब आपको क्या मिल गया है भाई, कॉस थीटा बराबर मिल गया है चार बटे इक्कीस। जब आप थीटा की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे, ये आपको दिखा गया है कॉस थीटा बराबर चार बटे इक्कीस, या जब थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो कॉस इनवर्स चार बटे इक्कीस आ जाएगा और आपका क्वेश्चन जो होगा सॉल्व हो जाएगा। आपका तीन नंबर इस प्रकार के क्वेश्चनों को हल करने से मिल जाएगा। बहुत आसान है, कुछ नहीं करना, बस आपको लॉजिक थोड़ा सा पता होना चाहिए, आपको लॉजिक आना चाहिए प्रश्नों का, तभी आप कुछ ऐसे प्रश्नों में कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है, एक एक सदिश ज्ञात कीजिए जो सदिश वेक्टर ए बराबर four i minus j plus three k और वेक्टर बी बराबर two i plus two j minus k दोनों पर लंब हो। आपको एक ऐसा सदिश ज्ञात करना है जो इस वेक्टर पर और इस वेक्टर पर दोनों पर क्या हो, परपेंडिकुलर हो, लंब हो। तो ऐसी स्थिति को ज्ञात करने के लिए हम इस फार्मूले का अनुसरण करते हैं, मतलब vector A cross vector B by mod के अंदर वेक्टर ए क्रॉस मॉड के अंदर वेक्टर बी। आप इसको चाहिए तो पॉइंट आउट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक है। यही आपका हो जाता है इसका फार्मूला। बस आपको कुछ नहीं करना, इसी फार्मूले का आप अनुसरण कर दीजिए, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ये ऊपर वाला आपको निकालने के लिए दो तीन मेथड्स होते हैं, लेकिन सबसे आसान मेथड जो होता है वो आपका सारणिक मेथड होता है। इसको कैसे आप करेंगे, देखिए वेक्टर ए का मान आपको दिख रहा है, वेक्टर बी का मान दिख रहा है। तो vector A cross vector B के लिए सबसे पहले ऊपर आई जे के लिख दीजिए। ये आपको सारणिक मेथड भी आपका क्रॉस करने का आ रहा है, हम बता रहे हैं। अब एक चीज यह यहाँ पर ध्यान दीजिए कि आपको ए का कंपोनेंट कितना है, यहाँ पर आई का चार है तो आई के नीचे चार लिख दीजिए।
जे का कितना है यहाँ पर माइनस वन है तो जे के नीचे आप यहाँ पर माइनस वन लिख दीजिए। और फिर के का, का के का कितना है यहाँ पर, के का थ्री है तो यहाँ पर आप थ्री लिख दीजिए। ठीक है, इतनी बात निश्चित रूप से क्लियर हुई होगी। अब देखिए बी है आपका, तो बी के लिए आई का मान दो है तो दो लिख दीजिए, जे का मान दो है तो जे के लिए भी दो लिख दीजिए, और के का मान माइनस वन है तो माइनस वन लिख दीजिए। फिर आपको करना क्या है, जब आप आई लेंगे तो ये दोनों छूट जाएगा, बचेगा आपका minus one into minus one और फिर माइनस थ्री इंटू सिक्स, मतलब बच जाएगा आपका minus one minus six I फिर प्लस जे। अब जब जे वाला लेंगे तो ये लाइन और ये लाइन छूट जाएगी, आपका बचेगा ये चार दो और यहाँ पर थ्री आई, तो जा चार का माइनस एक से गुणा कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर ये माइनस के साथ रहेगा तो माइनस जे आ जाएगा। जब जब आप इसे सॉल्व करेंगे, इसी तरह से आपको सॉल्व करना आता होगा, चूंकि सारणी आपने पढ़ लिया है तो इसे बताने की ज़रूरत बहुत ज़्यादा नहीं है जहाँ तक हमें लगता है। तब आपको यहाँ से vector A cross vector B का मान मिल जाएगा minus five i plus ten J plus ten K. अब यहाँ आपको ऊपर वाला तो मिल गया, नीचे वाले में आपका मॉड लगा है और इसी चीज़ का मॉड लगा है दोनों के क्रॉस का। तो क्रॉस को सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले रूट लिखेंगे, फिर आई का कंपोनेंट कितना है माइनस फाइव का स्क्वायर, जे का है टेन का स्क्वायर, के का है टेन का स्क्वायर। इसे जब हम सॉल्व कर देंगे तो आ जाएगा आपका पाँच। अब आप पंद्रह आ गया। अब आपको ऊपर वाले की वैल्यू ये आ गई और नीचे वाले की वैल्यू पंद्रह आ गई। अब भाई आपको कुछ करना ही नहीं है, दोनों को उठा करके इसमें में रख देना है, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। चाहे आप यह लिख दीजिए और चाहे यह लिख दीजिए, केवल अंतर इन दोनों में इतना है कि इसमें से पाँच कामन लेकर के बाहर कर दिया गया है, इस वाले में, इसमें आपका पाँच कामन लेकर के नीचे वाला काट दिया गया है तो यह आ गया है। और अगर आप चाहे ये रहने दें चाहे ये रहने दें, दोनों ही आंसर आपका सही होता है। अब यहाँ पर इसका जो दूसरा इकाई सदिश होगा one by three I minus two J minus two K, ये इस पर लंब होगा, चाहे आप यह कह दीजिए चाहे यह। ठीक है, अब आपका यहीं से पूरा का पूरा डाउट क्लियर होता है। हमें उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि जितने भी क्वेश्चंस हमने बताए हैं आपको समझ में आए होंगे। चलिए एक क्वेश्चन इसे आप पॉइंट नोट आउट कर लीजिए। लैम्डा का मान आपको निकालना है, जिसके लिए आपको सदिश वेक्टर ए बराबर दिया गया है I plus lambda J plus three K, तथा बी का मान आपको वेक्टर बी का मान दिया गया है three I plus two J plus nine K. ये दोनों समानांतर हैं तो आपको लैम्डा का मान ज्ञात करना है। आंसर होगा आपका टू बाई थ्री। इसे कैसे सॉल्व करना है अब आप सॉल्व कर लीजिएगा, नहीं आता है तो हम अपने अगले वीडियो में बताएंगे। तो तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। बहुत ही जल्द आप लोगों से फिर मुलाकात होगी डेली के रात नौ बजे हमारे चैनल पे वीडियोस आपको मिलते हैं, आप खुद भी देखिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। देखते रहिए अपना favourite YouTube channel Pandey ji technical.